Everyone, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Codeforces round 815 rated for div 2 का question number one. Okay, so before that अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करते हुए जाना। एंड इसी कॉन्टेस्ट का सेकंड प्रॉब्लम का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया, सो उसका लिंक आपको आई बटन के ऊपर शो हो रहा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लेना। एंड उसमें मैंने काफ़ी अच्छे ढंग से एक्सप्लेन किया इस Question को। ओके, सो मूव करते हैं Question नंबर वन पे। Question नंबर वन में जो दिया हुआ वो मैं बेसिकली आपको आ, वन नोट में समझाता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है, आपको क्या दिया हुआ है। जो बेसिकली यहाँ पे जो थोड़ी सी स्टोरी होती है तो स्टोरी को मैं लिव करता हूँ हमेशा, जो एक्चुअल Question है वो उस पर बात करते हैं डायरेक्ट। ओके, सो आपके पास क्या दिया हुआ कि ए बाई बी और सी बाई डी दो फ्रैक्शन है। ओके, ये आपके दो फ्रैक्शन दिए हुए हैं एंड आपका गोल अल्टीमेट है क्या है कि फ्रैक्शन की जो वैल्यू है, वैल्यू को इक्वल करना है बेसिकली। वैल्यू क्या है, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ फोर बाई थ्री, तो इसकी एक वैल्यू वन पॉइंट थ्री थ्री जैसी आ रही है, तो ये वैल्यू है, ठीक है। फोर बाई टू, तो ये टू वैल्यू है यहाँ पे। ओके, तो बेसिकली क्या करना है, इसके वैल्यू को सेम करना है, A by B and C by D की वैल्यू को सेम करना है। अब अगर सेम नहीं है तो आपके पास है कि एक तरह का ऑपरेशन है जिसको यहाँ पे बोला गया कि क्लैप आप करते हो, तो एक ऑपरेशन परफॉर्म करते हो आप। उस ऑपरेशन में आप क्या करोगे, किसी एक फ्रैक्शन को पहले चूज़ करोगे, ए बाई बी और सी बाई डी दो फ्रैक्शन में से किसी एक पर्टिकुलर फ्रैक्शन को चूज़ किया, कर लिया आपने चूज, ठीक है। उसके बाद आप एक्स के इस किसी भी एक इंटीजर को मल्टीप्लाई करोगे, आइदर न्यूमरेटर में या तो डिनोमिनेटर में, ये भी कंस्टेंट है। एक फ्रैक्शन किसी को चूज करना है एंड उसके बाद या तो न्यूमरेटर या तो डिनोमिनेटर, ये भी चूज करना, तो आपको मल्टीप्लाई कर देना है उसमें। तो अगर आपने ए को मल्टीप्लाई, सॉरी ए में मल्टीप्लाई किया तो ये आपको ए एक्स बाई बी नहीं तो ए बाई बी एक्स बन जाएगा, राइट। यही चीज़ अगर सी बाई डी में देखते हैं तो सी एक्स बाई डी और सी बाई डी एक्स बन जाएगा, ठीक है। तो ये एक बार वैल्यू होगी। इसी तरह का आपको ऑपरेशन मल्टीपल टाइम आप जितने बार चाहो परफॉर्म कर सकते हो, इसमें आपको रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अल्टीमेट आपका गोल आपको पता है, आपको वैल्यू जब तक इक्वल नहीं होती है, गोल यही आपका है, जब तक इक्वल नहीं होता तब तक आपको करते रहना है। तो ये मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशन बताने हैं, मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशन, ठीक है, तक इतने की बाद की वैल्यू जो है वो इक्वल हो जाए।
तो ये आपको मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशन बताना है, ये करना है, उसमें आपको जो होगा वो आउटपुट देना है, यही क्वेश्चन आपको कह रहा है, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन पे। Minimum number of claps means operation to make her fraction equal by value, note it, okay. यही आपको बताना है। तो इनपुट में बेसिकली आपको ए बी सी डी चार नंबर मिल जाएंगे, वो basically A by B C by D को रिप्रेजेंट कर रहा होगा एंड आपको ये बताना है, ओके। तो ये क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग हो गई एंड क्वेश्चन में कुछ टिपिकल नहीं था, आपको समझने में कुछ परेशानी नहीं होगी। अब इसके सॉल्यूशन पे चलते हैं, ठीक है। तो सॉल्यूशन में क्या है, सॉल्यूशन में देखो क्या है, सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। ए बाई बी और सी बाई डी दो नंबर फ्रैक्शन है और इस दोनों फ्रैक्शन को बाई इक्वल, इक्वल करना बाई वैल्यू। तो देखो अगर ये बाई वैल्यू की बात कर रहा है, अगर देखो हम बात करते हैं जैसे फोर बाई टू है तो ये टू बाई वन है, तो बेसिकली ये टू बाई वन, टू और टू ऊपर दोनों साइड में है, ठीक है। तो अगर ये एक नंबर किसी एक पक्ष में है, दूसरा नंबर दूसरे पक्ष में है, तो अगर दोनों में दो दो को मल्टीप्लाई कर दिए तो वैल्यू फिर तो सेम रहेगी, जैसे, ठीक है, आप समझ रहे हो, टू बेसिकली नंबर वाइज ये फोर बन गया, ठीक है, वैल्यू तो वही है ना। तो ये क्या हो रहा है, ए बाई बी और सी बाई डी जो है वो बेसिकली अगर आप इक्वल होगा, मान लेते हैं कि इक्वल है, आपका गोल रीच कर गया, तो इक्वल है तो आप लगा दो यहाँ पे इक्वल साइन, इक्वल अगर हो गया तो आप इसको चाहो तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ऐसे कर लो, तो क्या होगा, ये ए डी और बी सी भी इक्वल होगा। अगर ये फ्रैक्शन वैल्यू जो है इक्वल हो गया तो ये फ्रैक्शन जो है इस तरह इक्वल होगा, A D equal to B C, okay. आप ध्यान दो, अगर ये वाली चीज़ें हैं तो दोनों के साथ अभी भी है, यहाँ टू होगा एक यहाँ भी टू है, A D B and C, right, एक इसका सेकंड वाला इसका, फर्स्ट वाला इसका तो सेकंड वाला इसका, ये हो गया। अब देखो ये दो नंबर है ए डी बी सी, ये इक्वल करना है हमें, मैंने मान लिया कि इक्वल है तो ये वाली सिचुएशन होती है, अगर नहीं है, ठीक है, तो दो नंबर को इक्वल करना है या नहीं, मतलब होगा या नहीं होगा, यहाँ पे दो ही सिचुएशन है, बाइनरी टाइप का है। अगर ये इक्वल है तो zero operation, no need of, no need to do any operation, and अगर इक्वल नहीं है तो हमें देखना है, ठीक है। तो बेसिकली मैंने इसको डिवाइड कर लिया सबसे पहले ए डी और बी सी में फ्रैक्शन वाइज। पहले ये डिवाइड करने के लिए मैंने इक्वल जैसे एज्यूम किया कि इक्वल होता तो क्या होता, तो A D B C equal होता, तो अगर इक्वल नहीं है तो ए डी बी सी को बेसिकली हमें इक्वल करना है। अगर A D B C equal हो गया तो समझ लीजिए फ्रैक्शन की वैल्यू भी इक्वल इक्वल होगी, ठीक है। अब देखो दो नंबर है, दो नंबर अगर इक्वल है तो जीरो नहीं होगा तो किस किस तरह की पॉसिबिलिटीज़ बन रही है। देखो मैं एक एग्जांपल देता हूँ चार और आठ का। तो इसको आप चार में दो को मल्टीप्लाई कर दो तो आठ हो जाएगा, आठ और आठ। एक एग्जांपल और देता हूँ तीन और छः का, इसमें दो मल्टीप्लाई कर दो हो जाएगा तीन का छः और छः, ठीक है। अब मैं लिखता हूँ पाँच और तीन का, इसमें आप कितना भी एक नंबर को मल्टीप्लाई कर दो इक्वल हो पाएगा? नहीं। तो इसके लिए इसमें आपको दोनों नंबर में मल्टीप्लाई करना होगा। ओके, तो बेसिकली देखो जब एक ऑपरेशन लगेगा तो क्या नीडेड होगा। लेट सपोज आपका जो नंबर ए ए नहीं है, आपको मैं देता हूँ टेम्प वन, टेम्प वन और आपका टेम्प टू है। तो लेट सपोज टेम्प टू में मैंने एक नंबर एक्स गुना किया तो ये टेम्प वन के इक्वल हो गया। इसका मीन्स क्या है कि temp two is factor of temp one, ठीक है। मतलब अगर आप इसको चेक करोगे वहाँ पे तो temp one percent temp two equal to equal to zero, ये कंडीशन आपकी होनी चाहिए। तो एक होगा, हम यहाँ पे नोट करते जाते हैं। अब ये टेम्प वन टेम्प टू जो है बेसिकली मैं इसको लिख रहा हूँ ए डी और ये बी सी का फैक्ट बात है। ये सेम चीज़ आप देखो तो यहाँ पे भी होगा। आप अगर चार यहाँ होता, आठ और चार होता तो भी इसमें दो मल्टीप्लाई करके इक्वल कर देते। तो आप समझ रहे हो ये temp one percent temp two equal to equal to zero या temp two percent temp one, same ही चीज़ है, इसमें कॉम्प्लिकेसी कुछ नहीं है, इक्वल टू इक्वल टू जीरो ये भी होगा। ओके, ये चीज़ आप समझ रहे हो। अब देखो यहाँ पे टेम्प वन और ये टेम्प टू जो डिनोमिनेटर में है, अगर यहाँ पे चेक करें तो टेम्प वन, यहाँ पे चेक करें तो टेम्प टू, अगर ये जीरो हो गया, लेट सपोज ये एट और जीरो है, तो आप तो अभी तक कह रहे थे कि भाई देखो अगर ऐसा एट और फोर है तो इसमें टू मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा, लेकिन ये एट और ये जीरो है, अगर ऐसा है तो इसमें आप टू क्या कुछ भी मल्टीप्लाई करो तो कुछ नहीं होगा। और ये प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने इस कंडीशन को चेक किया इस तरह की वैल्यू के साथ जहाँ पे डिनोमिनेटर जीरो हो रहा, तो आपको ये एरर देगा यहाँ सबसे पहले। तो इस कंडीशन में जाने के पहले आपको चेक करना है कि आइदर टेम्प वन जो है जीरो है या टेम्प टू अगर जीरो है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा। इस केस में आप समझ रहे हो, आप डायरेक्ट जो इसमें गुना कर रहे हो, डायरेक्ट अगर जीरो को ही इसमें गुना कर दें तो दोनों जीरो जीरो हो जाएगा। तो कहोगे नंबर ऑफ ऑपरेशन तो चेंज नहीं किया, नंबर ऑफ ऑपरेशन चेंज नहीं करेगा, बट इस वाले एरर को रिजॉल्व करने के लिए हमें पहले ये चेक करना होगा कि टेम्प वन और टेम्प टू में से कोई एक इक्वल तो नहीं है ना।
अगर इक्वल है, ठीक है, तो हमें वन तो होगा ही होगा, ठीक है, मतलब जीरो के साथ है तो वो वन ही होगा, बट है कि यहाँ पे आपका जो है एरर वो नहीं आएगा। ओके, ये चीज़ है। Okay, let me change the colour. Okay, यही बस मैं कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा। और अगर ये दोनों चीज़ नहीं होता तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था थ्री और फाइव वाला, तो दोनों में बेसिकली मुझे एलसीएम को रीच करने के लिए दोनों में ऐड करना पड़ेगा, तो वही चीज़ मैं कर रहा हूँ। ओके, ठीक है। ओके, देखते हैं अब कोड पे, डायरेक्ट कोड पे जंप करते हैं। कोड में क्या मैं कर रहा हूँ, टेस्ट केस हो गए, L L A B C D आपको इनपुट ले लिया, यहाँ तक कुछ भी नहीं है। टेम्प वन और टेम्प टू में मैं ए और डी, बी और सी का मल्टीप्लिकेशन रख रहा हूँ, और फिर वही चीज़ है, अगर इक्वल है तो जीरो, नहीं तो इस वाले केस पे जाने के पहले मुझे ये चेक करना है, अगर कोई एक नंबर जीरो है दूसरा नंबर जीरो हो गया, ठीक है। अब कहोगे दोनों ही जीरो हो गया तो अगर दोनों जीरो है तो यहीं पे ये हैंडल हो जाएगा, आगे नहीं आएगा। हाँ, तो कोई एक जीरो अगर है तो दूसरा नंबर को हम जीरो कर सकते हैं by multiplying it with zero, तो one operation is needed for that. And इस केस में क्या होगा कि टेम्प वन टेम्प टू में अगर आप देखो तो अगर फैक्टर वाला कंडीशन है तो वन ऑपरेशन, एंड नहीं तो सिंपली टू ऑपरेशन इसमें ज़रूरत पड़ेगी। ओके, सो इस क्वेश्चन में इतना ही था, एंड आई होप आपको इसका एक्सप्लेनेशन, कोड सब कुछ समझ में आया होगा। एंड आपको अगर किसी पॉइंट पे डाउट है किसी भी तरीके के तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। एंड, uh, नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बताना कि कैसा लगा आपको वीडियो मेरा, ठीक है। अगर किसी भी तरह के इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, साउंड क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी, मेरे अंडरस्टैंडिंग जो समझाता हूँ मैं किसी भी तरीके के एक्सप्लेनेशन में, तो आप बेझिझक मुझे बताना, ठीक है। जिससे क्या होगा, मुझे एटलीस्ट फीडबैक मिलेगा तो मैं इम्प्रूवमेंट की जहाँ ज़रूरत है वो मैं करूँगा उस पर, ठीक है। ओके, तो बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। Till now, bye bye.